स्वागत है दोस्तों तो इस समय एक बड़ी खबर सामने आई है, सिंगदेव ने ली आठ घंटे वर्चुल बैठक गावों में पालिथीन का उप्योग कम करने का टारगेट, सभी पंचायतों में बनेंगी सीसी सरकें, पंचायत मंत्री टिये सिंगदेव ने बुधवार को दिल्ली से वर्चुल माध्यम से विभागिय बैठक कर योजनाओ की समीक्षा की, बैठक करीब 8 घंटे चली, उन्होंने बस्तर, रायपुर, बिलासपुर, दुर्ग और सरगुजा संभाग के जनप्रती निधियों के साथ चर्चा भी की, मंत्री ने ग्राम पंचायतों मे कचरा खरीदी बिक्री में एकत्रित राशी की मासिक जानकारी व अर्जित राशी की मॉनिटरिंग करने, नए एसो आर, स्वर सहायता समूह के संचालन, ग्राम पंचायतों में पॉलिथीन का उप्योग कम से कम करने पर जोड़ दिया। इसी तरह से मनरेगा के तहट कार्यरत राजमिस्त्री को पेमेंट की प्रक्रिया को सही करने, व्रिधावस्था पैंशन योजना और सभी पंचायतों में डबल्यू बीम और मुरुम से सीसी रोड निर्मान समेत अन्य महत्वपूर्ण विशयों पर चर्चा की गई। बिलासपोर दुर्ग व अन्य संभाग के जनप्रतिन इधियों ने कोर्बा के ग्राम पंचायतों में हैंड पंप निर्मान, सरपंचों की समस्याओं, राइगर में शत्रतिशत वेक्सिनेशन पर बात, कुपोशन मुक्ट संकल्ब, ग्राम पंचायतों के स्कूल के निर्मा के कारियों और आंगनबाडी की विवस्था की भी जानकारी लिए। इसी तरह से गौठान तक पहुँचने के लिए सीसी रोड निर्मान, महिला स्वास्थे समुह के मांदेय पर बढ़ोतरी, ग्राम पंचायतों के तालाबों पर सौंदर्य करन, व्रिक्षारोपन, डिजि कर दो एंगने की जानकारी, एंगने की जानकारी.